आज पांच जन्वरी दो हजार चॉबिस के बाबा के अन्मोल मदूर महावाथ के सुनेंगे आज की बाबा की मुली है ड्रामा बाबा कहे बाबा को इतना निश्चे है ड्रामा पर एहर बात एक्यूरेट हो रही है बच्चों को भी ऐसा ड्रामा पर निश्चे होना चाहिए कि जो हो रहा है वो हो बहु वैसा ही रिपीट हो रहा है परन्तु कई बच्चों को इसमें ही निश्चे की कमी हो जाती है और उसके कारण ही प्रश्न करते हैं ऐसा होता तो ऐसा कर देते थे ऐसा नहीं होता तो अच्छा होता बाबा कहे जब सब कुछ ड्रामा अनुसार एक्यूरेट चल रहा है तो तुम बच्चे ये व्यार्थ संकल्प क्यों चलाते हो निश्चई में अटल हो जाओ अर्थाथ ड्रामा के प्रती एकदम अटल निश्चई बुद्धी बना सुनते हैं आज के बाबा के अनमोल मतुर महावाक्य ओम शांती, मीठे बच्चे, बाब समान, रुहानी टीचर बनो जो बाब से पढ़ा है वह दूसरों को भी पढ़ाओ धारना है तो किसको भी समझा कर दिखाओ आज की मुर्ली से प्रश्ण है किस बात में बाबा को अटल निश्चई है बच्चो को भी उसमें अटल बनना है उत्तर है बाबा को ड्रामा पर अटल निश्चई है बाबा कहेंगे जो पास्ट हुआ ड्रामा कल्प पहले जो किया था वही करेंगे ड्रामा तुम्हें उपर नीचे नहीं करने देगा परन्तु अभी तक बच्चों की अवस्था ऐसी बनी नहीं है इसी लिए मुख से निकलता है ऐसा होता तो ऐसा करते पता होता तो ये नहीं करते बाबा कहते हैं बीती को चित्व नहीं आगे के लिए पुर्शार्थ करो कि ऐसी कोई भूल फिर से न हो ओम शान्ती रुखानी बाब रुखानी बच्चों को बैठ समझाते हैं बाब खुद कहते हैं मैं जब आता हूँ तो किसको पता नहीं पड़ता क्योंकि मैं हूँ गुप्त गर्ब में भी जब आत्मा प्रवेश करती है तो प्रवेश होने का मालुम थोड़ी पड़ता है तीथी तारिक निकल न सके जब घर्ब से बाहर निकलती है तब वतीथी तारिक निकलती है तो बाबा की प्रवेश्ता की तीथी तारिक का भी पता नहीं लगता कब प्रवेश किया कब रत में पधारे कुछ पता नहीं पड़ता कोई को देखते थे तो वह नश्य में चले जाते थे समझा कुछ प्रवेश्टा है या कुछ ताकत आई है ताकत कहां से आई मैंने खास कोई जब तब तो नहीं किया इसको कहा जाता है गुप्त तीथी तारिक कुछ नहीं सुक्ष्म वतन की भी स्थापना कब होती है ये कुछ नहीं कह सकते मुख्य बात है मन मनाभव बाप कहते हैं हे आत्माएं तुम मुझ अपने बाप को बुलाती हो कि आकर पतीतों को पावन बनाओ पावन दुनिया बनाओ बाप समझाते हैं ड्रामा प्लैन अनुसार जब मुझे आना होता है तो चेंज जरूर होती है सत्यूग से लेकर जो कुछ पास हुआ सो फिर रिपीट करेंगे सत्यूग त्रेता फिर जरूर रिपीट करेंगे सेकंड सेकंड पास होता जाता है समवत भी पास होता जाता है कहते हैं सत्यूग पास्ट हुआ देखा तो नहीं बाप ने समझाया है तुमने पास किया है तुम ही पहले पहले हमसे बिछडेगो सारा ग्यान बाबा करके समझाते हैं कि क्या हुआ था पहले पहले हमी सबसे पहले बाबा से बिचड़े हैं तो इस पर गौर करना है कैसे हमने 84 जन्म लिये हैं जो फिर हूँ बहु लेने पड़ेंगे अर्था दुख और सुख का पाट बचाना पड़ेगा सत्योग में होता है सुख जब मकान पुराना होता है तो कहां से छत बहती है कहां से कुछ होता रहता है तो फुर्ना हो जाता है इसकी मरमत करानी है जरूर अंदर में फुर्ना मनचिंता लगने लगती है इसकी मरमत करनी है जब बहुत पुराना हो जाता है तो समझा जाता है कि मकान रहने लायक नहीं है नई दुनिया के लिए ऐसे नहीं कहेंगे अब तुम नई दुनिया में चलने के लायक बनते हो हर चीज पहले नई फिर पुरानी होती है अब तुम बच्चों को ये ख्याल में आता है और कोई तो इन बातों को समझ न सके गीता रामाइन आदी सुनाते रहते हैं उसमें ही बिजी रहते हैं तुम हम भी इनी धंदों में बिजी थे अब बाप ने कितना समझदार बनाया है बाबा केते बच्चे अब ये पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है अब नई दुनिया में चलना है ऐसे भी नहीं सब चलेंगे जरूर है सब तो नई दुनिया में नहीं चलेंगे जिसने पहले पुर्शार्थ किया होगा वही अब भी करेंगे और चलेंगे सब मुत्ती धाम में बैठ जाए यह भी काईदा नहीं प्रलई हो जाए ऐसा भी नहीं होता है कि कोई भी यहां नहीं रहेगा तुम जानते हो यह पुरानी दुनिया और नई दुनिया का बहुत ही कल्यानकारी संगम युग है अब चेंज होनी है फिर शांती धाम में जाएंगे वहां सुख के भासना की भी कोई बात नहीं गायन है यग्य में विगनप पड़े सुतों पढ़ते रहते हैं बाबा कहे कोई भी अच्छे कारिय करने जाओ तो जरूर है उसमें विगनतों पढ़ेंगे कल्प के बाद भी पढ़ते रहेंगे तुम अब पक्के हो गए हो यह स्थापना विनाश का कोई छोटा काम नहीं है विगन किस बात में पढ़ते हैं बाब कहते हैं काम महाशत्रु है इस पर ही अत्याचार होते हैं द्रावपदी की भी बात है ना ब्रह्मचरिय पर ही सारी खिट-पिट है सतो प्रदान से तमो प्रदान जरूर बनना है सतो प्रदान से तमो प्रदान बनना है जरूर सीड़ी उतर नहीं है पुरामी दुनिया होनी है जरूर इन साब बातों को तुम ही समझते हो बाबा हर एक बात कितनी क्लियर करके अच्छी तरह से समझाते हैं इन साब बातों को तुम ही समझते हो और सिमेरण में करते हो और पढ़ कर पढ़ाना भी है जो बाबा ने समझाया समझना है और सिमेरंट करना यानि चिंतन करना है और फिर चिंतन करके दूसरों को भी पढ़ाना है टीचर बनना है जरूर नौलेज बुद्धी में है तब पढ़ कर टीचर बनते है पिर टीचर से जो सीख कर हुशार होते है तो गवर्मेंट उनको पास करती है तुम भी टीचर हो बाप ने तुमको टीचर बनाया है एक टीचर क्या कर सकते हैं तुम सब हो रोहानी टीचर सबसे बड़ी विशेष्टा बाबा के इस यग्य की है कि बाबा ने एक-एक को अपने समान बनाया पीचर बनाया अर्था जो भी बाबा का बच्चा निश्चे बुद्धी हो जाता है वो जरूर दूसरों को समझाने लायक हो ही जाता है दूसरी जगह पर कोई अपने जैसा भी नहीं बना पाते हैं तो यहां की सबसे बड़ी विशेष्टा यह है बाबा कहे तुम सब हो रोहानी टीचर तो बुद्धी में नॉलेज होनी चाहिए क्यान तो बिलकुल एक्यूरेट है मनुष्य से देवता बनने का अभी जितना तुम बच्चे बाब को याद करते हो तो लाइट आती रहती है मनुष्य को सक्षतकर होता रहेगा क्योंकि आत्मा प्योर बनेगी ही याद से फिर किसको सक्षतकर भी हो सकता है बाब मददकार भी बैठा है बाप हमेशा बच्चों का मददकार है पढ़ाई में नमबरवार है हर एक अपनी बुद्धी से समझ सकते हैं मेरे में कितनी धार्णा है अगर धार्णा है तो किसको समझा कर दिखाओ यह है धन धन देते नहीं तो कोई मानेंगे भी नहीं कि इनके पास धन है धन दान करेंगे तो महदानी कहेंगे महरथी, महवीर बात एक ही है सब एक जैसे तो हो न सके तुम्हारे पास कितने आते हैं एक-एक से बैठ माथा मारना होता है क्या वो लोग अकबार द्वारा बहुत बाते सुनते हैं तो बहुत चमकते हैं, फिर जब तुम्हारे पास आकर सुनते हैं, तो कहते हैं, हमने परमत पर क्या किया, यहां तो बहुत अच्छा है, एक-एक को ठीक करने में महनत लगती है, यहां भी कितनी महनत लगी है, फिर भी कोई महारती, कोई घोड़े स्वार, कोई प्यादा, यह ड्रामा में पार्ट है यह तो समझते हो आकरिन जीत तुम्हारी होनी है जो कल्प पहले बने थे, वही बनेंगे पुरुशार्थ तो बच्चों को करना ही है बापराई देते हैं, समझाने की कोशिश करो पहले तो शिबाबा के मंदिर में जाकर सर्विस करो बाबा कहें, मेरे भक्तों को जाकर समझाओ तुम पूच सकते हो, यह कौन है? इस पर क्यों पानी चड़ाते हो? तुम अच्छी तरसे जानते हो कहते हैं, गई टाड़े पर मना आग लेने और मालिक होकर बैड़ गई, दुनिया में कहावत है गई टाड़े पर मना आग लेने गई और मालिक होकर बैड़ गई यह द्रिश्टांद भी तुम्हारा ही है तुम जाते हो जगाने के लिए तुमको निमंत्रन देकर बुलाते हैं तो ऐसा निमंत्रन आये तो खुशी होनी चाहिए काशी आदी में बड़े बड़े टाइटल देते हैं भक्ती में कितने धेर मंदिर है यह भी एक धंदा है कोई अच्छी स्त्री देखी तो उनको गीता कंड करा है आगे कर देते हैं पर जो कमाई होती है वो मिल जाती है है कुछ भी नहीं रिद्धी सिद्धी बहुत सीखते हैं ऐसे स्थानों पर जाना चाहिए तुम बच्चों को कभी शास्त्रार्थ नहीं करना चाहिए बाबा कहे तुम बच्चों को किसी के साथ शास्त्रार्थ यानि आर्क्यूमेंट नहीं करना चाहिए तुमको तो जाकर बाप का परिचय देना है मुक्ती जीवन मुक्ती दाता एक है उनकी महिमा करनी है वा कहते हैं अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो वाकि मन मना भौ का अर्थ यह नहीं है कि गंगा में जाकर स्नान करो मा में कम का अर्थ है मुझे एक को याद करो मैं प्रतिग्या करता हूँ मैं तुमको सब पापों से मुक्त करूँगा। बाबा की ये प्रतिग्या है कि तुम मुझे याद करो तो मैं प्रतिग्या करता हूँ कि मैं तुमको सब पापों से मुक्त करूँगा। ऐसी प्रतिग्या, ऐसी गैरंटी कोई दूसरा ले नहीं सकता। जब से रावन आया है, तब से पाप शुरू हुए है, तो उंच पद पाने का बहुत पुर्शार्थ करना है। पोजिशन के लिए मनुश्य रात दिन कितना माथा मारते हैं, यह भी पढ़ाए हैं, इसमें कोई किताब आदी उठाने की बात नहीं है। 84 का चक्रत बुद्धी में आ गया है, कोई बड़ी बात नहीं है, एक एक जन्म की डीटेल थोड़ी बताते हैं, 84 जन्म पूरे हुए, अब हम आत्माओं को वापस घर जाना है, आत्मा जो पतीत बनी है, उनको पावन चरूर बनना है, सब को यही कहते रहो, मा में कम याद क करो, बच्चे कहते हैं बाबा, योग में नहीं रह सकते हैं, बच्चों की कभी-कभी शिकायत होती, बाबा, हम योग में नहीं रह सकते, अरे तुमको सन्मुक कह रहा हूं, मुझे याद करो, फिर योग अक्षर तुम क्यों कहते हो, प्रेम से याद करना है, योग कहने से ह थे तुम भूलते हो भावा कहे योग शब्द कहने से ही तुम भूलते भी हो बाप को याद कौन नहीं कर सकता लौकिक माबाप को कैसे याद करते हो यह भी माबाप है ना यह भी पढ़ते हैं सरस्वती भी पढ़ती है पढ़ाने वाला एक बाप ही है तुम जितना पढ़ते ह पिर औरों को समझाते हो बाब कहते हैं बच्चे शास्त्र पढ़ने जब तब करने से मुझे प्राप्त नहीं कर सकते हो शिबाबा कहते हैं भगवान वाज कि शास्त्र पढ़ने जब तब करने से मुझे प्राप्त नहीं कर सकते हो बगी फाइदा क्या? सीड़ी तो उतरते ही आते हो, तुम्हारा कोई दुश्मन नहीं फिर भी तुमको समझाना है जरूर कि पाप और पुन्य कैसे जमा होता है रावन राज्य के बाद ही तुमने पाप करना शुरू किया है ऐसे भी बच्चे है जिनको नई दुनिया, पुरानी दुनिया क्या है यह भी समझाने नहीं आता है नई दुनिया, पुरानी दुनिया क्या? बाबा कही यह भी समझाने नहीं आता है अब बाप कहते हैं कि बेहत के बाप को याद करो, वही पतीत पावन है बाकी तुमको कहां भी जाने की जरूरत नहीं है बक्ति मार्ग में सदेव पैर घर से बाहर निकलता था पती इस त्री को कहते हैं सिक्रिष्ण का चित्र घर में भी है फिर बाहर क्यों जाती हो? क्या फर्ग है? पती परमेश्वर है इसको भी नहीं मानते? बक्ति मार्ग में बहुत दूर-दूर उचा मंदिर बनाते हैं जो मनुष्य का भाव पैठे तुम समझाते हो मंदीरों में कितना दक्का खाते हैं? यह एक रसम पड़ी हैं शिवकाशी में तिर्थ करने जाते हैं परन्तु प्राती कुछ भी नहीं अब तुमको तो बाग की श्रीमत मिलती है तुमको कहां भी जाना नहीं है पतियों का पती परमेश्वर वास्तों में वह एक ही है जिसको तुम्हारे पती काके मा में सब याद करते हैं वह है पती परमेश्वर अत्वा पिता परमेश्वर वह तुमको कहते हैं मा में कम याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे तुम्हारी जोद अब जग रही है तुम्हारे से मनुष्य को लाइट देखने में आती है अन्तीम समय बाबा कहे जितना आत्म अभीमानी स्थिती में रहेंगे उतना लोगों को लाइट देखने में आती है तो बच्चों का भी नाम बाला होना चाहिए बाप बच्चों का नाम तो बाला करते हैं न सुदेश बच्ची समझाने में बड़ी तीखी है पुर्शार्थ बहुत अच्छा किया है तो पुराने से भी आगे गई है इसमें भी जास्ती पुर्शार्थ कर आगे चली जाएगी सारा मदार पुर्शार्थ पर है हार्ट फिल नहीं होना चाहिए पिछाड़ी में आया तो भी सेकंड में जीवन मुक्ती पा सकते हैं दिन प्रते दिन ऐसे बहुत निकलते रहेंगे जो लास्ट में आ करके भी फास्ट चले जाएंगे ड्रामा में तुम्हारा विजय का पाट तो है ही विगन भी पढ़ते हैं और कोई सत्संगों में ऐसे विगन नहीं पढ़ते हैं यहां विकारों पर ही हंगामा होता है गायन भी है, अमृत छोड, विश काहे को खाए ज्यान से एक देवी देउकता धर्म की स्थापना हो जाती है सत्यूग में रावन राज्य हो न सके समझाने कितनी साफ है राम राज्य के बाजू में ही रावन राज्य भी दिखाया है तुम टाइम भी दिखाते हो यह संगम दुनिया बदल रही है स्थापना, पालना, विनाश कराने वाला कौन? एक बाप है है बहुत सहज परंतु धाना पूरी होती नहीं और सब बते याद रहती है बाकी ज्यान और योग भूल जाता है बाबा कहें बाकी सब बते बुद्धी में याद रहती ज्यान योग की बाते भूल जाती है तुम उँच ते उँच भगवान की संतान हो दिन प्रते दिन तुम सॉल्वेंट होते जाते हो धन मिलता है ना खर्चा भी आता जाता है बाबा कहते हुंडी भरती जाएगी कल्प पहले मिसले तुम खर्चा करेंगे कम ज़्यादा ड्रामा करने नहीं देगा ड्रामा पर बाबा का अटल निश्चय है जो पास्ट हुआ ड्रामा ऐसे नहीं कहना चाहिए ऐसा होता था यह नहीं करते थे अभी वह अवस्था आई नहीं है इसलिए ऐसी विचार मन में आते रहते हैं ड्रामा के प्रति कुछ न कुछ मुख से निकल जाता है फिर फील होता है बाबा कहते हैं बीती को चितू नहीं आगे के लिए पुर्शार्थ करो ए ऐसी भूल फिर ना हो इसलिए बाबा कहते हैं चार्ट लिखो इसमें बहुत कल्यान है बाबा ने एक को देखा सारी जीवन कहाने लिख रहे थे समझते हैं बच्चे सीखेंगे यहाँ फिर श्रीमत पर चलने में ही कल्यान है यहाँ जूट भी चलना सके नारत का मिसाल चार्ट से फाइदा बहुत है अपने को देखना नारत का मिसाल है कि अपना मुखड़ा पहले देखो तो बाबा कहे वास्तों में चार्ट से फाइदा बहुत है बाबा फर्मान करते हैं तो बच्चों को फर्मान पर चलना चाहिए अच्छा मीठे मीठे सी किलते बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम सभी रुहानी बच्चों की रुहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया आज की मुरलीसी धाना के लिए मुख्यसार है पहली पॉइंट ज्यान धारण कर दूसरों को समझाना है ज्यान धन दान करके महादानी बनना है किसी से भी शास्त्रार्थ न कर बाब का सत्य परीचे देना है दूसरी पॉइंट तुम्हें बीती बातों का चिंतन नहीं करना है ऐसा पुर्शार्थ करना है जो फिर कभी भूल न हो अपना सच्चा सच्चा चाड़ रखना है आज का बाप दादा का मदुर वर्दान हम बच्चों के प्रती है योग द्वारा उची स्थिती का अनुभव करने वाले डबल लाइट फरिष्टा भव आप राज योगी बच्चे योग में उची स्थिती का अनुभव करते हो अठ योगी फिर शरीर को उचा उठाते हैं आप कहां भी रहते उची स्थिती में रहते हो इसलिए कहते योगी उचा रहते हैं आपके मन की स्थिती का स्थान उचा है क्योंकि डबल लाइट बन गए वैसे भी कहा जाता है कि फरिष्टों के पाउं धरनी पर नहीं होते फरिष्टा अर्था जिसका बुद्धी रुपी पाउं धरती पर नहीं हो देभान में नहीं हो पुरानी दुनिया से कोई लगाओ नहीं हो आज का स्लोगन है अभी दुआओं के खाते को संपन बना लो तो आपके चित्रों द्वारा सबको अनेक जन्म दुआएं मिलती रहेगी अभी दुआओं के खाते को संपन बना लो तो आपके चित्रों द्वारा सबको अनेक जन्म दुआएं मिलती रहेगी आज का अव्यक्ति साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिष्टा स्थिती का अनुभो करो परिष्टा स्थिती का अनुभो करने के लिए अभी अभी आवास में आते डिसकस करते कैसे भी वातावरण में रहते सेकंड में सर्व संकल्पों को स्टॉप कर आवास से परे न्यारे फरिष्टा स्थिती में टिक जाओ अभी अभी करम योगी, अभी अभी फरिष्टा अर्था आवास से परे अव्यक्ती साइलन्स की अनुभुती यही अभ्यास लास्ट पेपर में विजयी बनाएगा बाबा इसलिए कहे यह अभ्यास जरूर करते रहना है तभी हम विजयी हो जाएंगे अच्छा ओम शान विफ दी लेटेस्ट वीडियोस